देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फॉरेवर हल्पना आज आप लोगों को फॉरेवर के बहत्रेन प्रोड़क्ट एलोवेरा जेली के बारे में बताने जा रहा हूं लेकिन मैं चाहूंगा कि आप लोग पहले नीची दिएगे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दें ता वास्तों में किसी परिचे की ज़रुत नहीं है लगातार इस चमतकारी जीवनदाई गुणों वाली प्राकर्दिक और शुदी को सराहा गया है और इसके गुणों की चर्चा की गई है इतना ही नहीं आज ब्यूटी और हेल्प केर इंडस्ट्री से जुड़े हुए वेवस अन्या उत्पाद रखना चाहते हैं ऐसे हालाब में कच्चे मलक के सोथ और उसकी शुद्रता बहुत मैत्वपून हो जाती है पिछले लगभग 38 सालों से पौरेवर लिविंग प्रडेक्स ये प्रडेक्स बना रही है जो संसार में एक करोड से भी ज्यादा गाड़ा पारदर्शी जैल है जिसमें सबसे अधिक घटक लगभग 285 पोशक्तत्वों मतलब 20 के करीब मिनरल्स है आयरन, कैशियम, मैगनेशियम, सेमियम, वनेडियम और इभी इसकी प्रकार के इसके अलावा 12 तरीके के विटामीन विटामीन A, B1, B2, B3, B5, B6, B12 विच पॉलिक एचिट, 18 तरीके के अमीनो एचिट और लगभग 200 के करीब और दूसरे पोशक्तत्वों मुझूद हैं तो एक तरीके से कह सकते हैं कि 100 प्रतिशत इस्टेवलाइजड एलोवेरा जेल है, कहनेकार्थ है एलोवेरा जेली में वो सभी फायरे हैं जिनके लिए एलोवेरा की सबसे परिश्कृत रूप में एलोवेरा जेली इसकीन तमंदी छोटी मोटी समस्याओं के लिए रामबन के रूप में काम करती हैं जैसे घमोरियां हो जाना या खरोच, इसकीन का कटना फटना जा जहरीले कीडे द्वारा खाटना या उसके डंख का असर फिर अपने शुद्धतम रूप में होने के कारण तथा एलोवेरा के आराम देने वाले गुनों से भरपूर होने के कारण ये मूँ में छाले जैसी छोटी समस्याओं से लेकर बड़े घाव जो जलने की वजह से हुए हो या सोराइसिस जैसी भयानक दिमारी के कारण उनमें ये काफी आराम पहुचाता है जब इसे अन्य दवाईयों के साथ में लिया जाता है सिर्फ इंसान ही नहीं आपी तो जानवर भी इस उत्पात की चहु मुखी उप्योगीता का पायदा उठाते हैं एलो बारबर इंजिस मिलर के किस्म के पुद्धे से निकाला गया एलो वेरा जेल मुख्य घटक है मेन इंग्रीडेंट है और इसमें परिश्कृत तरीके से नमी प्रदान करने वाले तदमें हैं जैसे ग्लीसरी स्कीन केर प्रदक्स में ये आवश्य घटक है ये हमारी स्कीन के पी-एच बैलेंस को बनाए रखता है प्राकरतिक अमोलियंट से भरपूर होने के कारण हमारी स्कीन को ये ठंडक पहुचाता है नमी प्रदान करने की शमता के कारण ये पानी को अकरशित करता है जैसे नमी ये हमारी स्कीन के अंदर सर्थ ऑक्सिजन को लिखी जाता है जिससे हमारी स्कीन में नमी बनी रहती है और इची स्केली स्कीन होने से बचाता है ये हमारा जो इंग्रिडेंट है ये स्वचा को ठंड़क पहुचाने में बहुत ज़दा मदद करता है इसमें शामिल है एस्कॉर्बेक असेट एस्कॉर्बेक असेट मतलब विटामिन C का ये रूप इसकिन को एक रचनात्मक आधा देता है ये घटक या इंग्रिडेन्ट कोलजन तयार करने में मदद करता है कोलजन का जैसा कि मैंने आपको पिछले विडियोज में बताया था हमारे जो इस्ट्रक्चर है हमारा ध्राचा है शरीर का उसके साथ में जो इसकीन चिपकी देती है वो कोलेजन के कालने देती है जो स्टेल के विकास में साहिप होता है यह स्कॉर टिश्यू और लिगमेंट के बनाने में मदद करता है और स्कीन की रिपेरिंग करता है मतलब उसमें स्कीन संबंदी कोई भी समस्या हो उनकी मरह मत करता है इसमें शामिल है टेकोफरल मतलब vitamin E यानी free radical नाशक बढ़ती उम्र के निशान जैसे महीन रेखा हैं जुर्यों को कम कर इस कीम को जवान बनाता है pregnancy या किसी वजन कम करने के कारण हमारे शरीर पर आए अलग-अलग हिस्सों पर stretch marks को कम करने की शमता रखता है इसमें शामिल है एलन टॉन ये इंग्रिडियन्ट हमारे healthy tissues को तेजी से बढ़ाने में साहिक है इसका keratolitic और estrogen गॉन हमारे स्कीन को नर्म और मुलायम और नया बनाने का काम करता है वो प्रोक्त या पीछे बताये गए और एवं इसमें अन्य घटकों के सम्मिश्रन से तयार forever की aloe vera jelly सर्व श्रेश्ट हो है ही साथ ही हमारे स्कीन के लिए रामबान है चाहिए भर धूप से जलन हो या सूजन आ रही हो उसमें आराम मिलता है क्योंकि ये सूजन प्रती रोधी मतलब anti-inflammatory है वहीं दूसरी और हमारे शरीर पर कहीं पर भी घाओ या खरोच लग जाए एठन की समस्या हो या घमोरिया हो या diabetes के gangrene का घाओ हो तो बड़ी लाब धैक रहती है क्योंकि इसमें पंगल रोधी या septic रोधी गुण होते है नहुजाद बच्चों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है उनके रेशे मतलब लाल-लाल दाने जीसे हो जाते है या उनके मसूडे आ रहे हो या दातों में दात आने के वज़ा से वो फूल रहे हो या मच्छर वगरा काट जाए तो इसे इस्तेमाल किया जा सकता है शेविंग करते समय या किचिन में चाको से कट जाए तो ये काफी फाइदे मन दाता है क्योंकि इसमें हिलिंग प्रोपर्टी अधिक है सर में रूसी हो जाए मतलब फराज या डेंडर या बाल गिरने के समस्या हो तो एलो वेरा जेली को लगाने से उपचार तो हो गई ही साथ ही बालों की चमक भी बढ़ेगी बालों में कंडिशनिंग कर भी काम करेगा बालों में लगा कर बालों को गरम पानी के तोलिये से लपेट कर कुछ समय तक रखा जाए लगवग एक घंटे के बाद शेंपू करें तो पारलर में मिलने वाले हैर इसपासे भी बहतर परिनाम हम पासकते हैं क्योंकि इसमें नरिशिन तत्व है मतलब पोशक तत्वों से भरपूर है इसलिए आपके बातरूम से लेकर आपके केचेन या मोज मस्ती के लिए बाहर जाना हो तो एलोवेरा जेली है आपका सबसे पसंदीदा साथी तो दोस्तों आप लोगों को मैं उम्मिद करता हूं ये इन्फरमेशन अप् ग्रेड करा होगा आप लोगों ने और ये इन्फरमेशन आप लोगों के लिए लए मैं चाह sucks सकती है मैं चाहूंगा आगर आप लोगों ने अवी तक दैब नहीं किया है